हेलो, हाय, नमस्ते। Love Infinite में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। न्यू सब्सक्राइबर हैं तो भी आपका बहुत स्वागत है, और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया और वैसे ही देख रहे हैं तो भी आपका बहुत बहुत स्वागत है, क्योंकि शायद आपको ये वीडियो आपको अट्रैक्ट कर रही है तो आप देख रहे हैं, एंजल्स ने चाहा है तो आप देख रहे हैं, ईश्वर चाह रहे हैं तो ही आप इस पर क्लिक कर कर देख रहे हैं और मुझे सुन पा रहे हैं और मेरे वीडियो को देख पा रहे हैं। Thank you, thank you so much for everyone. आगे बात करते हैं, यहाँ पर आपको दो डेक दिख रहे हैं, ठीक है। दो डेक तो नहीं है, एक डेक के टू पार्ट्स करे हैं मैंने और एक एक ब्लेसिंग कार्ड रख दिया है मैंने शफल करने के बाद, और मैंने उसे देखा नहीं है कौन सा शफल किया है, क्या कौन से कार्ड्स आए हैं, ठीक है। अब ऊपर दो कार्ड्स हैं आपके पास। अब इन दोनों को चूज़ करने में आप एकदम से ये मत सोचिए कि ये राधा कृष्ण का है और ये शिव जी का है। यहाँ पर ये कहने का मतलब है, ये जो फर्स्ट, जो इसको देखते हैं फर्स्ट, ऑफरिंग ऑफ डिवोशन, यहाँ पर इस कार्ड का मतलब है, दिख रहा है ना कितना खूबसूरत है। इस कार्ड का मतलब है कि जो शिवजी महाराज हैं, जो शिवजी भगवान हैं, वो आदि योगी हैं। ये उस समय का सीन बना रखा है जब माँ गंगा ऊपर से अवतरित हुई थी और उन्हें वो बहुत ही वेग में थी, वो इतना वेग था कि उसे कोई नहीं सह सकता था। तो पृथ्वी भी डरने लगी, पृथ्वी ने भी कहा कि अब मुझे कौन संभालेगा, मेरे इस वेग को कौन संभालेगा। तो सभी के सभी शिवजी के पास गए, सभी गण देवता, और उन्होंने कहा कि हे शिवजी, आप ही के अंदर इतनी शक्ति है कि आप माँ गंगा के वेग को संभाल सकें। तो उसके बाद उन्होंने अपनी जटाओं में गंगा, माँ गंगा को संभाल लिया था, रोक दिया था, ताकि, क्योंकि कुछ ऐसा था कि पूरी धरती जलमग्न हो जाने वाली थी, जिससे कि पूरी पृथ्वी जो ख़त्म हो जाती, अगर पानी पानी भर जाता तो ख़त्म हो जाती। तो इतना वेग था और इतना शुद्ध साफ पानी था, और इसे सिर्फ पानी ही नहीं कहेंगे, माँ गंगा थी वो जो कि इस तरफ, इस तरह से पृथ्वी में अवतरित हुई थी। तो इस कार्ड का मतलब है कि ऑफरिंग ऑफ डिवोशन, यहाँ शिव जी यही कहना चाह रहे हैं, अगर आप शिव भक्त हैं तो भी अच्छी बात है, नहीं है तो भी अच्छी बात है, क्योंकि इसमें बात ये बताई जा रही है, इस कार्ड को चूज़ करने का मतलब ये है कि ईश्वर कह रहे हैं कि आप मुझे जो भी ऑफ़र करते हैं, जैसे आप ऑफ़र वही करते हैं, मतलब जो आप मुझे प्रसाद में चढ़ाते हैं वो आप मुझे प्रसाद वही चढ़ाते हैं जो आप खाते हैं, लेकिन अगर आप बचा कुचा या यूँ ही चढ़ा देते हैं तो वो मेरे ऊपर मत चढ़ाएं, मुझे ऑफ़र ना करें, क्योंकि जो चीज़ आपके लिए सही नहीं वो आप मुझे नहीं दे सकते, और जो चीज़ आपके लिए सही है वही देंगे तो मैं उसे मल्टीप्लाई करके दूंगा, चाहे आप कोई फल चढ़ाते हैं या फिर सिर्फ जल चढ़ाते हैं, तो जल, जो जल पीने योग्य है वही जल मुझे, मेरे ऊपर चढ़ाएं, मुझे प्रसाद बनाएं। या फिर इस कार्ड का ये भी मतलब है कि जो भी आप खाते हैं उस समय मुझे याद करें, ईश्वर को याद करें। आपने पानी चाहे कितनी भी जल्दी में पिया है, किसी के भी हाथ से पिया है, गर्मी में पिया है, सर्दी में पिया है, तो उस पानी को धन्यवाद करें जिस वक्त पानी को पी रहे हैं। क्योंकि देखिए सभी के पास स्वच्छ जल आज भी नसीब नहीं है। बहुत से बच्चे, बहुत से बड़े बिना पानी के ही ख़त्म हो जाते हैं, उन्हें गंदा पानी पीने को नसीब होता है। तो सिर्फ ये पानी की बात है। बहुत अच्छा खाना, बहुत अच्छा फ्रूट, ये तो आप अगर लकी हैं, अगर आपके पास वो सब है। इसके बावजूद भी बहुत से लोग अगर छल कपट को घेरे रहते हैं तो ये समझ लीजिए कि आपके ऊपर ईश्वर नाराज़ कभी भी हो सकते हैं। तो छल कपट, फ्री वाला काम ऐसा ना करें, किसी का दिल ना दुखाएं, किसी की आत्मा ना झुकाएं, किसी के लिए छल कपट से किसी से काम ना लें। इवन ठीक है, चलिए मैं बात नहीं बढ़ाती। आगे है ऑफरिंग ऑफ डिवोशन में यही है कि आप या तो इस कार्ड को चुन लीजिए। नेक्स्ट है success in yoga. Success in yoga का ये कार्ड का मतलब है कि जब श्री कृष्ण ने अर्जुन को कहा था कि हे अर्जुना, कि ऐसा ना करें, अर्जुन को कहा था कि योगा वह चीज़ है जो आपको आपसे मिलाती है, फिर उसके बाद उस ईश्वर से मिलाती है और उसके बाद आपका प्रियतम आपके पास आता है। यही तो मैं ट्विन फ्लेम जर्नी में भी कहती हूँ, रीयूनियन या यूनियन आपका अपनी आत्मा से है, उसके बाद परमात्मा से है, और फिर जो आपका ह्यूमन बॉडी फॉर्म में आपका ट्विन फ्लेम है वो अपने आप में ले आते हैं, अब चले आते हैं और अट्रैक्ट होते हैं और मिल, मिल ही जाते हैं। तो ठीक है, ये कार्ड उनके लिए है जो योगा मेडिटेशन बड़े अच्छे से करते हैं, जिनमें विश्वास है। ये कोई रिलीजन की बात नहीं है। योगा सबसे पहले यहीं आया था भारत में, और क्या होता क्या है ना, हम लोग मार्केटाइज नहीं करते, तो बाहर के लोग जो हैं वेस्टर्न लोग, वो कहते हैं हमने बनाया, हमने बनाया, <laughs> तो ऐसे ऐसा करके योगा योगा हो गया। जबकि तो शब्द क्या है, योग है। योग मतलब जोड़, जोड़ मतलब किसका, हमारा अपनी आत्मा से जोड़, हमें अपने आप से जुड़ना है। दिस इज कॉल्ड योग, और अंग्रेजी में इसे कहेंगे योगा। <laughs> तो ठीक है, अगर आप इस तरह से हैं तो श्री कृष्ण जी और श्री जय शिव शंकर जी हैं, हमें आशीर्वाद दे रहे हैं। आपको जो पसंद आ रहा है वो एक गहरी सांस लें और चुन लें। धन्यवाद आपका, आपने इस वीडियो को देखा और मुझे इतनी देर तक सुना।
Thank you so much. सबसे पहले जिन्होंने ऑफरिंग ऑफ डिवोशन चुना, इसको देख लेते हैं। आपको मैंने ये कहा है कि आपको करना क्या चाहिए आज के दिन, ये वाला कार्ड, ठीक है, ये ब्लेसिंग है, अभी नहीं देखते हैं कि क्या है, ये ब्लेसिंग आपको क्या मिल रही है एंजल्स की तरफ से, ये हम लास्ट में देखेंगे। <laughs> आपको, ओह, आपको करना क्या चाहिए, टू एंड सेवन, ओहो, अभी आप लगता है अपने पर्सन से दूर हैं या वो आपको छोड़ के चले गए हैं, या आपने ही कह दिया कि बस बस अब मुझे इनसे बात नहीं करनी है। चाहते बहुत हैं लेकिन आ, ये नहीं हो जाता कि बस भाई अब थोड़ा सा ब्रेक भी होना चाहिए। एक ब्रेक, एक चुप्पी, एक सॉलिट्यूड, ये ज़रूरी है लाइफ में, क्योंकि हर समय देखिए, हर समय अगर बारिश का ही मौसम रहेगा कैसा लगेगा, फिर आप गालियाँ देंगे बारिश को ही। हर समय सर्दी का ही मौसम रहे कैसा लगेगा, नहीं अच्छा लगेगा। हर समय गर्मी ही रहे तो कैसा लगेगा, नहीं अच्छा लगेगा। <laughs> तो यही बात है। ओ टेम्परेंस, यहाँ पर यही बात आ रही है कि जो है उसमें खुश रहें, सुख है दुख है उस सब, उन सब में आप खुश रहें, बहुत बहुत मज़े में रहें, अपने आप को बैलेंस करें, अपने इमोशंस को बैलेंस करें, क्योंकि you are not the emotion and you are not the body also. तो फिर क्या है, तो हम आत्मा हैं। आपको ओनली सिक्स कार्ड्स निकालूंगी मैं, ठीक है। देखिए आपको यहाँ पर ये हिदायत दी जा रही है, एंजल्स, एंजेलिक गाइडेंस ये दी जा रही है कि आपको परेशान नहीं रहना है। आपने ठीक है नो कॉन्टैक्ट जोन में कर चले गए, ठीक है, आपने उन्हें छोड़ दिया वो या वो आपको छोड़ के चले गए हैं, कोई बात नहीं। आप अपने बैलेंस, अपने इमोशंस को बैलेंस करना सीखिए, अब तभी आनंद आएगा, आनंद आएगा तो परमानंद आएगा। अब आगे बात करते हैं, फिर आप अपने नाम के आगे परमानंद लगा लीजिएगा। <laughs> तो बात यहाँ पर आ रही है, बात यहाँ पर आ रही है आगे, हाँ, कि अगर आप इतना डिवोशन में रहते हैं, इतना प्यार से रहते हैं और जो भी आप फल फ्रूट खाते हैं वही आप स्वच्छ और ताज़ा फ्रूट ईश्वर को चढ़ाते हैं बिना किसी बेईमानी के। बहुत से लोग बेईमानी भी कर जाते हैं, मंदिरों में भी इसी तरह का होता है, लेके जाते हैं कुछ और चढ़ाया कुछ जाता है, सब अपनी जेब में चला जाता है। बहुत जगह बहुत कुछ होता है, लेकिन आप अगर दूसरों की गलतियों को ना देख कर अपना ही अच्छा करते जाएं, अपनी ही गलतियों को सुधारते जाएं, तो वो ज़्यादा बेटर रहेगा। तो जितना ईश्वर को चढ़ाया है उतना ही आप उसे आगे फॉरवर्ड करें, या फिर सारा का सारा आप अपने जान किसी भी जानवर को देकर आएँ या गाय माता को देख के जाएँ, ठीक है। आगे बात होती है यहाँ पर कि यहाँ डिवोशन की और डोनेशन की बात हो रही है। डिवोशन एंड डोनेशन दोनों साथ साथ चलता रहे तो आपकी लाइफ भी स्मूथ चलती रहेगी। यहाँ पर आता है टेन ऑफ पेंटिकल्स, यानी कि आप चाहते हैं कि आपका घर, परिवार, बच्चे, पेट्स, एंसेस्टर्स, नया घर, नया मकान, नया टाउन, सब कुछ अच्छा हो, सब कुछ नया हो। तो नया साल तो स्टार्ट हो ही चुका है, तो क्यों नहीं होगा सब कुछ नया। ये तो यहाँ दिल क्यों तोड़ के बैठे हुए हैं, दिल मत तोड़िए। तो आपके लिए गाइडेंस क्या आ रही है, अब इसको देख लेते हैं। ओह, नंबर फोर्टी वन, a blessing for solace and hope.
वाह, सर्दी के मौसम में ठंडी ठंडी, देखिए ठंडा ठंडा कार्ड आ गया, बरसात वाला, वो बर्फ़ वाला, 41। तो यहाँ क्या कह रहे हैं आपको, ब्लेसिंग किस चीज़ की मिल रही है? सोलेस की, एकांत की। एकांत में जाएंगे, जो टेम्परेंस कार्ड आया, एकांत में जितना जाएंगे ना उतना ही खूबसूरत होते जाएंगे। आपको जितनी, जितना धैर्य, जितना पेशेंस चाहिए, जितना होप चाहिए, वो आपको इस ब्लेसिंग कार्ड से मिल रही है। आपकी ज़िंदगी लगातार आपके अच्छे भविष्य को तैयार कर रही है। आप ये मत सोचिए, देखिए हम कहते हैं नहीं नहीं सब कुछ तो वैसे का वैसा ही है, घर में सब बीमार पड़े हैं, पेट्स भी बीमार पड़े हैं, हम भी बीमार ही हो रहे हैं, ठंड लग रही है, ये हो रहा है, बीमारी हो गई है, हमारा पर्सन भी नहीं आ रहा है, सब कुछ गलत ही हो रहा है। हम्म, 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 बिल्कुल भी नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं सोचना है, क्योंकि आपका हर दिन अच्छा होता है। बस आप इसको जो नेगेटिविटी है उसको बोल बोल के बोल बोल के बोल बोल के हम उसे बढ़ा देते हैं। तो ये नहीं करना है। हमें क्या करना है, हमें अपने आप को खूबसूरत बनाए रखना है, अपने आप को अंदर से खूबसूरत बनाए रखना है। अपना जैसे खिलते हुए फूल, पानी और ये सब, सूरज की रोशनी, ये सब हमें आनंद देती है ना, इसी तरह से हमारी आत्मा भी हमारे, हमारे अच्छे थॉट्स, अपनी अच्छी पॉजिटिव थॉट्स, अच्छे डीड्स, दान दक्षिणा, डोनेशन एंड डिवोशन, ये सारी चीज़ें मांगती है। देखिए कोई भी रिश्ता बहुत टाइम मांगता है, कोई भी रिश्ता बहुत टाइम मांगता है, चाहे आपका रिश्ता किसी पौधे से ही क्यों ना हो, पौधा या प्लांट। प्लांट जब भी आप छोटा सा भी अगर आप ख़रीद के लाते हैं, उसे उगाते हैं या फिर बीज उगाते हैं, तो आप वेट करते हैं ना, या फिर ये उसको खोद खोद के देखते जाते हैं, हाँ जी कितना बड़ा हुआ, आज कितना आ गया, आज कितना आ गया। ऐसा तो नहीं होता ना। अगर आप उसमें ओवर खाद डालेंगे, ओवर पानी डालेंगे, ज़्यादा धूप में रखेंगे तो वो ख़त्म हो जाएगा, मुरझा जाएगा। तो हर चीज़ टाइम से अच्छी लगती है, टाइम पर ही अच्छी बनती है। तो आपके लिए भी वही, आप भी एक पौधा हैं ईश्वर की कृपा से। ये आ, आदि योगी शिव जी आपको कृपा कर रहे हैं, आपके ऊपर ब्लेसिंग दे रहे हैं कि ठीक है, अभी तुम वो उतने पक्के नहीं बने हो, उतना सोना नहीं बने हो, अभी सोना बनाने के लिए आपको तपाया जा रहा है। किसमें आपकी हर तरह की, जिन्हें आप परेशानी कहते हैं, दुख कहते हैं और जो भी कुछ कहते हैं, हर्डल्स कहते हैं, है ना, वो सारी चीज़ें क्या हैं, वो हमारे लिए टेस्ट्स हैं और हमें आगे बढ़ाने के लिए जीवन में काम आती हैं। तो यही सोचिए कि आप अपने जीवन को पॉसिबिलिटी में बदल रहे हैं, ठीक है। तो आपको यही गाइडेंस मिल रही है कि आप एकांत में जाएं, अपने आप से पूछें, अपने आप को जानें, थोड़ा सा मेडिटेशन योगा करें और आशा में बंधे रहें। कभी भी अपने आप से नेगेटिव बातें ना बोलें। थैंक यू सो मच जिन्होंने फर्स्ट कार्ड को चुना, और शिव जी भी आपके ऊपर खूब कृपा करें। थैंक यू सो मच, यही मैं चाहती हूँ। नेक्स्ट कार्ड आ जाता है सक्सेस इन योगा, ये तो मैंने आपको बताया ही था कि इनका क्या मीनिंग है। जब अर्जुन ने बाण चढ़ाने, चलाने से मना किया था तो उन्होंने कहा था कि किसी भी चीज़ से अटैचमेंट मत रखो, ना फेलियर से ना सक्सेस से, ना फेलियर से ना सक्सेस से, किसी भी चीज़ से अटैचमेंट मत रखो। फेलियर हो गए तो रो मत और सक्सेसफुल हो गए तो उछलो मत। ये दोनों चीज़ें दोनों वक्त में अगर आपको याद आते हैं ये सेंटेंस तो वो बहुत ही अच्छी बात है, उस पर आप अमल कर पाएंगे। सक्सेस मिले तो उछलना नहीं, दुख आए तो रोना नहीं। चलिए आ भी जाए रोना थोड़ा सा तो चलता है। हाँ, ये कार्ड हम बाद में देखेंगे। आगे बात करते हैं हम कि आपको क्या करना चाहिए। आपको क्या करना चाहिए? <laughs> पेंटिकल्स, एंजल्स तो आपको पहले ही आशीर्वाद दे रहे हैं, आपको परेशान नहीं रहना चाहिए, कि स्ट्रेंथ में आना चाहिए, खुश खुश मिजाज रहना चाहिए मेरी तरह। जब भी रहें खुश मिजाज रहें, सुबह उठें तो आपको लगे वाओ आज मैं ज़िंदा हूँ, it's my birthday today, wow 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 happy birthday to me, ऐसा कहना चाहिए अपने आप को। सच्ची कह रही हूँ मैं, करके देखिए <laughs> बहुत अच्छा लगेगा। अच्छा, उसके बाद thank you God, thank you angels करें कि वाओ आज आपने मुझे ज़िंदा रखा, थैंक यू सो मच, मैंने तो मांगा ही नहीं था कि मैं ज़िंदा रहूं, ठीक है। उसके बाद आप अपने घर परिवार, जितने भी घर जिनको भी आप प्यार करते हैं, वो अगर सही सलामत हैं, सुखी हैं, उनको भी यही ब्लेसिंग्स भेजिए कि वो और सुखी हों और आपके पास रहें, हमेशा आपको आशीर्वाद देते रहें। तो उसके लिए भी ईश्वर से धन्यवाद करें कि आज वो भी आपके पास हैं। तो यहाँ पर बात आ रही है कि एंजल्स आपको आशीर्वाद दे ही रहे हैं, आपको परेशान होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। नाइट ऑफ वांड्स, आप अपने प्रेमी से हो सकता है थोड़े से छोटे हों, थोड़े से चुलबुले हों और मस्ती में रहते हों, प्यार में रहते हों और बहुत स्ट्रगल किया हो जीवन में, जीवन में शुरू से लेके आज तक स्ट्रगल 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 किया है। कोई बात नहीं, जिसने ज़्यादा स्ट्रगल किया है वो उतना ही ज़्यादा स्ट्रांग बनता जाता है, डोंट वरी। जिनके पास स्ट्रगल नहीं है वो उतने स्ट्रांग नहीं बनते, उनको ज़रा सी कुछ छोटा सा भी खरोच आ जाए ना तो बेहोश हो जाते हैं। मैंने ऐसा देखा है, एक थे हमारे सामने ही, तो उन सब कुछ घर भरा पूरा परिवार, ठीक है, उनके बच्चे का ना इधर छोट छोटा सा हाथ में खरोंच आ गया और खून आ गया, वो लेडी बेहोश हो गई खून देख कर ही कि ना ये क्या हो गया बच्चे को, अब क्या होगा, हॉस्पिटलाइज करना पड़ेगा। उनके दिल की धड़कन बढ़ गई, बहुत तकलीफ़ हो गई उन्हें कि ये क्या हो गया। तो इसीलिए कहते हैं ना कि बहुत ज़्यादा यहाँ इसीलिए ये आया है कि किसी भी चीज़ से अटैचमेंट ना रखें, किसी भी मतलब पति, बच्चा, पैसा, किसी से भी अटैचमेंट नहीं रखना, अपने आप को समझना है बस। अटैचमेंट किसी से भी नहीं, अपने आप से भी नहीं, अपने नेम से भी नहीं, अपने फेम से भी नहीं, अपने पैसे से भी नहीं, ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं। तो जितना जितना ज़्यादा आपने स्ट्रगल किया उतनी आपकी स्ट्रेंथ बढ़ेगी। और आपको क्या नहीं करना है, आज के दिन क्या करना चाहिए ना, उसके लिए आ रहा है कि आपको इस तरह से परेशान नहीं रहना चाहिए। रास्ता आपको मिलता ही है। हाँ, मैंने कमेंट में डाल रखी है कि स्टोरी, उसको ज़रूर पढ़ लीजिएगा, क्योंकि देखिए वो स्टोरी भी आपको बहुत मोटिवेट करेगी कि प-, परेशानियाँ चारों तरफ से आती हैं ना, तो कोई बात नहीं, चारों दिशाओं से फूल भी खिलते हैं, चारों दिशाएँ हमें आगे बढ़ाने के लिए भी होती हैं। तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, ऐसे ही खुश रहें, कॉन्फिडेंट रहें, बिल्कुल प्यार से भरे रहें। जब भी कोई आपके पास आए उसे ना झिड़कें, ना अपना रोना सुनाएं, ना अपनी दवाइयाँ दिखाएं। बस आप ये कहें कि I am so cool, I am so happy, क्योंकि ईश्वर ने मुझे आज ज़िंदा रखा, आज मैं बहुत खुश हूँ। ज़िंदा के साथ साथ आज मैं खुश हूँ। बस क्यों खुश हूँ? बस मैं खुश हूँ। किसी छोटे से बच्चे से पूछिए आप क्यों खुश हो बेटा, वो कहेगा मैं खुश हूँ क्योंकि मैं ना खुश हूँ। क्योंकि मैं ना खुश हूँ, तो बस यही तो बात है, क्योंकि आप खुश हैं। आप खुश क्यों हैं? क्योंकि आप खुश हैं। <laughs> सीधी सी बात है, ये जगलिंग नहीं करनी है, नहीं करनी है, नहीं करनी है, नहीं करनी है। नंबर थर्टी टू आपके लिए ब्लेसिंग आई है। Thank you angels, a blessing for peace of mind. आपका माइंड अगर यहाँ पर ये इस तरह से जगलिंग कर रहा है तो आपके लिए ये ब्लेसिंग इस टाइम आ रही है। अगर आप अभी देख रहे हैं या कल सुबह देखेंगे वीडियो को, तो यहाँ इसका मतलब ये है कि आप अपने माइंड को और भी ज़्यादा खूबसूरत बनाएंगे। मन में जो भी तूफ़ान उठ रहे हैं आपको उनको शांत करने के लिए आपको ब्लेसिंग्स मिल रही हैं। जो भी तूफ़ान उठ रहे हैं, कोई रास्ता नहीं दिख रहा है तो भी उसके लिए रास्ता मिल रहा है। आपका मन काफ़ी समय से अशांत चल रहा था, पर अब आपके मन में शांति मिलने की ब्लेसिंग मिल रही है। आपको स्पिरिट आपको विस्पर कर रहे हैं कि आप बहुत समय से चिंता में थे, अब समय आ गया है कि आपको अपने मन से बोझ को उतार देना है, क्योंकि मन की जो उलझन सुलझ नहीं सकती, उलझन सुलझे ना वाली बात है, अगर नहीं सुलझ सकती उसको एंजल और स्पिरिट ही सुलझा सकते हैं। दूसरे आपके बारे में नहीं सोचेंगे, आपको ही अपना ध्यान रखना पड़ेगा। कोई नहीं सोचता है, कोई सोच भी रहा है ना तो वो किसी कोई ना कोई मतलब होता है। सच में मान के देखिए, कोई बच्चा आपकी केयर कर रहा है तो उसके अंदर भी मतलब होता है, कोई माँ बच्चे की केयर कर रही है उसके अंदर भी कोई मतलब होता है, होता है। थोड़ा डीपली और थोड़ा सा सोच के देखिए, होता है। आगे मैं ये बात कर रही हूँ कि भगवान करे कि आपके दिमाग से वो सारे टेरिबल थॉट्स हैं ना जो जो डराती हैं आपको, वो, वो एक अननोन फियर भी होता है, ओ मेरे बैंक अकाउंट में इतने पैसे, कई बार लोग इसी से ही वो हो जाते हैं। हाँ, एक, एक और एक मेरे पास लाइव एग्जांपल था कि ना उनको एक आंटी थी, उनको लकवा क्यों मार गया, क्योंकि ना वो बिल्कुल ही बेड पे हो गई, क्योंकि वन साइडेड बिल्कुल ही पोर्शन जो है ना उनका पैरालाइज हो गया। तो हमने कहा कि अभी तक तो आप ठीक थे, क्या हुआ? कहते हमारे मकान में ना, मकान जो है पाँच लाख रुपए कम में बिका।
हमें अपने मकान का पाँच लाख रुपए सिर्फ कम में मिला और उससे हमें अटैक हो गया। ओ माय गॉड, मैंने कहा ये क्या हुआ यार। <laughs> तो मतलब इतनी इतनी एक तरह से ये छोटी ही चीज़ है, अगर इसे दिल में माना जाए तो फिर बहुत मुश्किल होता है। हमने तो एक तरह से फ्री में ही बेच दिया अपना मकान कि छोड़ो, मकान मकान फिर से बनते रहेंगे। हम हम ये तो शरीर भी तो एक मकान ही है, इसमें भी तो हम रेंट पर ही हैं, हमारी तो आत्मा है अजर अमर। हमने तो मरने के बाद फिर से कोई और शरीर ले लेना। ऐसे ही ये जो मकान बना है वो भी कल को किसी और के नाम हो जाए, नेम प्लेट किसी और की लग जाती है। हमने जब मकान बेचा वापस उस गली में गए, हमने देखा अरे अभी तो ये हमारा नाम था, अब किसी और का हो गया। तो ये समझ में आने लगता है कि हम सब यहाँ पर रेंट पर हैं, रेंट पर रह रहे हैं, ये हमारा बॉडी भी रेंटेड है, तो इसका तो कर्ज तो चुकाना पड़ेगा ना। तो इसीलिए तो कहती हूँ योगा कीजिए। ये ये देखिए, ये कार्ड भी तो यही है ना आपके लिए, सक्सेस इन योगा। योगा किसके लिए करना है? अपने माइंड, अपनी बॉडी के लिए, अपने माइंड के लिए, अपनी सोल के लिए। आपकी माइंड जितना खुश रहेगा, आपकी सोल जितनी खुश रहेगी, आपको अपनी बॉडी को संभालना होगा। ये आपका मकान है, इस मकान को साफ, अपने मकान को चमकाते रहते हैं ना आप, हर दो तीन साल में वो पेंट कराते रहते हैं, सब कुछ टूटा फूटा ठीक कराते रहते हैं, प्लम्बिंग प्लम्बिंग कराते रहते हैं। तो ऐसे ही प्लम्बिंग अपने अंदर की कीजिए, अपने इमोशंस की। आपके इमोशंस बह बह के यूँ ही ना बह जाएं। आपके मकान, आपके अपने आप को पेंट करते रहिए, ऊपर से भी और अंदर से भी। अपने आप को नरिश करते रहिए, अच्छा अच्छा खिलाते रहिए। जैसे आप मकान को चमकाते रहते हैं ना, पेंट करते रहते हैं, कुछ कुछ करते रहते हैं, है ना, तो वैसे ही इस बॉडी को भी चमकाते रहिए। अंदर से अपनी सोल को फीड कीजिए अच्छे से कि उसको क्या खाना है, क्या स्पिरिचुअल बातें हैं जो खाने। देखिए जितना भी आप मीडिया से जुड़ेंगे उतना ही आपको फूहड़ता बहुत बहुत कुछ देखने को मिल जाएगी। इवन न्यूज़ भी देखेंगे तो भी आपको न्यूज़ आपको भटकाती है, भटकाती है, हर अपनी आपकी दिशा से अलग लेके जाती है, जो आपका सोल पर्पस है उससे दूर लेके जाती है। कोई कुछ कहता है, कोई कुछ कहता है, कोई कुछ कहता है, सब कुछ बंद कर दीजिए, अपने आप की सुनिए। तो यहाँ पर ये आपको ब्लेसिंग मिल रही है, blessing for peace of mind. तो आप अपनी बॉडी को भी संभालिए, अपने माइंड को भी संभालिए, योगा करते रहिए और बहुत ज़्यादा खुश रहिए। Thank you, thank you so much, wish you all the best.